Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्या हुआ है जो Sandeep Maheshwari और Vivek bindra आपस में लड़ चुके हैं, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं वीडियो के थ्रू, और ये लड़ाई काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुकी है। पूरे सोशल मीडिया में ऐसी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो मैं आपको बिना टाइम वेस्ट किए हुए एग्जैक्टली बताऊंगा पॉइंट पे कि हुआ क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और ऐसे ही informative वीडियोस के लिए इन्फो टॉक को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, अगर आप Sandeep Maheshwari की वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता होगा कि उनकी वीडियोस में उनके सामने स्टूडेंट बैठे रहते हैं और उनसे वो बातचीत करते हैं। तो अभी रिसेंटली हुआ ये कि एक, एक स्टूडेंट खड़ा होकर बोला कि मैंने एक बहुत बड़े यूट्यूबर से एक कोर्स खरीदा है जो लगभग पैंतीस या पचास हज़ार ऐसा कुछ उसने बताया, इतने का मैंने लिया था और उस कोर्स से मुझे कुछ भी वैल्यू नहीं मिली, तो मैंने कोर्स का रिफंड मांगा। तो उन्होंने बोला ये तो हो नहीं सकता है, अगर आप चाहते हैं आपको आपके पैसे रिकवर हो जाएं तो आप आगे दूसरों को बेचो ये कोर्स, तो उसकी जो कमीशन बनेगी उससे आपके पैसे रिकवर हो जाएंगे। ऐसे एक दो लोग उस वीडियो में दिखाए गए जो ऐसा कह रहे हैं। अब उसमें कहीं भी Vivek bindra का नाम नहीं लिया गया था कि ये Vivek bindra के कोर्स की बात की गई है। हाँ, उनने बोला था कि बड़े यूट्यूबर का कोर्स लिया, पर उन्होंने नाम किसी का मेंशन नहीं था उस वीडियो में। और उनने बताया कि ऐसे लाखों लोग हैं जो ऐसे फंस जाते हैं, कोर्स खरीद लेते हैं और पैसे रिफंड नहीं होते, ये सब चीज़ें बात हुई थी। अब यहाँ से होती controversy चालू। Sandeep Maheshwari का एक पोस्ट आता है उनके यूट्यूब चैनल में, जिसमें Sandeep Maheshwari लिखते हैं कि मेरी टीम को बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है कि मेरी लेटेस्ट वीडियो को डिलीट किया जाए। मैं एक बात क्लियर कर दूं कि मैं किसी भी हालत में ये वीडियो डिलीट नहीं करूंगा। और इसके अलावा जो मेरे वीडियो में इस स्कैम को एक्सपोज किया है उसको भी बहुत ज़्यादा कॉल आ रहे हैं कि अपना स्टेटमेंट चेंज करो, और मुझे बहुत बुरा लग रहा है। मैं सोसाइटी के लिए स्टैंड लूंगा और मुझे पता है कि मैं अकेला नहीं हूँ, आप सभी मेरे साथ खड़े हैं। उसके बाद Sandeep Maheshwari का एक और पोस्ट आया जिसमें उन्होंने क्लियर नाम लेके लिखा, मेरे प्यारे Vivek, एक तरफ आप मेरी टीम को लीगल एक्शन की धमकी दे रहे हैं और दूसरी तरफ आप मेरे घर पे अपने एम्प्लॉय को बार बार भेज रहे हैं। क्या आपको लगता है कि मैं आपकी धमकियों से डरता हूँ? डरते वो हैं जो कुछ गलत करते हैं। मैं अपने फ़ायदे के लिए नहीं, मैं सबके फ़ायदे के लिए काम करता हूँ। आप जैसे लाखों लोग मिलकर ही मुझे नहीं रोक सकते। उसके बाद वो लिखते हैं, आप मुझे अकेला समझने की गलती मत करना, पूरी यूट्यूब कम्युनिटी मेरे साथ है, सारे यूट्यूबर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा। अब आपको मैं खुल के एक्सपोज करूंगा। और लिखा, पब्लिक से कोई नहीं जीत सकता, सीएम हो या पीएम, तुम क्या चीज हो। और लास्ट में वो लिखते हैं, now it's public versus Vivek Bindra. अब यहाँ एंट्री होती है Vivek bindra की। Vivek bindra अपने वीडियो के जरिए रिप्लाई करते हैं Sandeep Maheshwari को, और Vivek bindra बोलते हैं कि हमने कोई लीगल नोटिस नहीं भेजा है Sandeep Maheshwari को, वो झूठ बोल रहे हैं। हमारी टीम ने कॉल किया था दो मिनट बात करने के लिए कि हमारा साइड भी सुन लो, तो उन्होंने बात भी नहीं की और हमारा नंबर ब्लॉक कर दिया। और एक हफ्ते में ऐसा करने वाला हूं कि आपको समझ आएगा कि आपने क्या गलती की है। उसके बाद Sandeep Maheshwari का एक और पोस्ट आया जिसमें उन्होंने लिखा कि Vivek bindra ने तीन बड़ी मिस्टेक करी। पहला तो ये कि हमारी टीम ने वीडियो को एडिट किया था, किसी का नाम और किसी कंपनी को मेंशन नहीं किया था, किसी को हम टारगेट नहीं कर रहे थे, बट उन्हें लगा कि हम उनसे डर रहे हैं। दूसरा कि वो अपने लोगों को मेरे घर या ऑफिस क्यों भेजते हैं। तीसरी मिस्टेक कि वो मेरे खिलाफ कुछ बड़ा इमेच्योर सा प्लान कर रहे हैं। तो ये controversy बहुत ऊपर लेवल पे अब चली गई है। ये एक वीडियो में छोटी सी बात से स्टार्ट हुई थी। तो आपके हिसाब से कौन सही है, कौन गलत है और आप किसके लिए स्टैंड लेते हैं, आपको कौन सही लग रहा है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और ऐसी informative वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।